Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं पिया, आप लोगों को मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ ये सुंदर सा ब्लैक स्मोकी I look, जो कि क्रिएट करना बहुत ही सिंपल है। और आज मैं सिर्फ आ, दो चीज़ों से ये लुक करने वाली हूँ। एक है मेरा काजल, एक है ब्राउन आई शैडो। तो देखते हैं मैंने ये लुक कैसे अचीव किया है। अगर मेरे वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड लाइक कर देना, शेयर कर देना। तो और कोई बातें ना करते शुरू करते हैं वीडियो। तो चलते हैं, देखते हैं मैंने ये लुक कैसे ही अचीव किया है। तो let's get started.
तो मेकअप करने से पहले सबसे ज़्यादा ज़रूरी है स्किन केयर करना। हमेशा मेकअप करने से पहले अपनी स्किन को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज़ करें। तो मैं वो पहले से करके रखा था। अब मैं प्राइमर यूज़ करूँगी जो कि है ब्लू हेवन की सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है। ये स्किन को बहुत ही अच्छे से स्मूथ बना देता है, अपने आपके स्किन को हाइड्रेट भी करता है। ऑयली स्किन वालों या जिनके बहुत ज़्यादा पोर है उन्हें ये काफ़ी ये प्राइमर उनके बेस को बहुत ही ज़्यादा स्मूथ बना देगा। तो हमेशा जिन लोगों का ऑयली स्किन है या स्किन में गड्ढे है वो हमेशा सिलिकॉन वाला प्राइमर भी यूज़ करे। तो अब मेरा प्राइमर लगाना हो गया। अभी मैं प्राइमर को थोड़ी देर सेट करने दूँगी, तब मैं I look कर लेती हूँ। यहाँ पे मैं आईब्रो सबसे पहले करूँगी, तो उसके लिए मार्स का आईब्रो पैलेट यूज़ कर रही हूँ एंड ये ब्रश यूज़ कर रही हूँ, एंगल ब्रश। तो यहाँ पे मैं छोटे छोटे करके अप्लाई करूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं करूँगी। तो हमेशा ना आईब्रो जब करें तो छोटे छोटे हिस्से पे ही करें और एकदम से बहुत सारे अप्लाई मत करें, क्योंकि ऐसा लगता है कि आईब्रो के कलर जो है वो आता नहीं है, लेकिन वो आता है। हमें ऐसा लगता है कि वो नहीं आ रहा है या ऐसा कुछ, तो हमें ऐसा लगता है कि हमने कुछ अप्लाई नहीं हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं, वो होता है। अगर आप बहुत ज़्यादा अप्लाई करोगे तो थोड़ा सा अननेचुरल लगेगा, और अगर आप छोटे छोटे हिस्से पे काम करोगे, कम कम लोगे तो एकदम नेचुरल सा लगेगा। मैं भी पहले ऐसा ही करती थी गलती, तो इसलिए मेरा भी मन नहीं करता था आईब्रो करने के लिए, कि मेरा वैसे भी आईब्रो बहुत ज़्यादा थिक है। लेकिन जब मैं ठीक तरीके से सीख गई तो अब मैं करती हूँ। अगर ठीक तरीके से नहीं दिखे तो बुरा मत मानना, क्योंकि मैं ठीक तरीके से आईब्रो मैं नहीं कर पा पा रही हूँ।
और आईब्रो ना एकदम भी ऐसे सामने से मत करो, और अगर लगाने की ज़रूरत भी है तो एकदम लाइट लाइट करो, नहीं तो अननेचुरल सा फील होगा। जैसे देखो मैं यहाँ पे कर रही कर लिया तो कैसे दिख रहा है, और यहाँ पे एक नेचुरल वाला लग रहा है लुक। ये मैं सेट कर लूँगी बाद में कंसीलर की मदद से, अगर ऐसे कोई गलती हो जाए तो मैं ठीक कर लूँगी, लेकिन आप लोग ध्यान से करना। देखो कितने अननेचुरल से लग रहा है, फेक लग रहा लगे यहाँ पे फेक आईब्रो मैं लगाया, लेकिन इस साइड पे ऐसा कुछ नहीं लग रहा है। तो मैं सेट कर लिया यहाँ पे। अब मैं थोड़ा सा कट कर लूँगी अपने आईब्रो को ताकि ठीक लगे, एंड I base भी लगा लूँगी। ये लुक I look ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है। मैं सिर्फ आई शेडो एक ब्लैक और ब्राउन और मेरा काजल जो है वो यूज़ करूँगी, ज़्यादा कुछ चीज़ें नहीं लगेगा इसमें। हाँ, लेकिन आप कोई भी स्मोकी लुक करें ना, उसके लिए आपको ब्लेंड की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है। अगर आप ब्लेंड नहीं करोगे तो स्मोकीनेस अच्छे से नहीं दिखेगा। तो मेरा आईब्रो मैं नहीं किया, इस वजह से थोड़ा सा दिख रहा होगा, शेप अच्छे से शायद नहीं है। आज मैं कंसीलर आई बेस के लिए मेबलिन का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ, जो कि मेरा ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है। ये कंसीलर बहुत अच्छा है। मेरा आईब्रो डन अच्छे से। आई आज अब मैं मेरे आई बेस को पाउडर की मदद से सेट कर लूँगी ताकि वो क्रीज ना करे।
ये पाउडर भी बहुत पिगमेंटेड है, तो हमेशा एक्सेस को टैप ऑफ करके ही लगाना, नहीं तो बहुत ज़्यादा वाइट दिखेगा। तो हो गया है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक फ्लफी ब्रश ले लूँगी एंड आज भी मैं वही पैलेट लियोन ब्यूटी का पैलेट ही यूज़ कर रही हूँ। वहाँ से मैं ये लाइट ब्राउन कलर का शेड लूँगी पहले, और अब मैं मेरे क्रीज के ऊपर अप्लाई करूँगी। इसे राउंड राउंड करके सर्कुलर मोशन में मैं इसे ब्लेंड कर लूँगी बहुत ही अच्छे से। हमेशा जो है आई शेडो लगाने से पहले एक्सेस को टैप ऑफ कर लेना। हो गया है मेरा। अब जो है मैं ये बेला भोस्ते का काजल यूज़ कर रही हूँ, कोल एज अ बेस। बहुत ही पिगमेंटेड है, देख रहे हो। तो मैं एक एक आंख पे पहले करती हूँ, नहीं तो वो सूख जाएगा, बाद में स्मच करने में प्रॉब्लम आएगा। तो मैं ऐसे फ्लैट शेडर ब्रश लूँ लेके इसको, इस काजल को इसे स्मज आउट करूँगी। को बहुत ही अच्छे से इसे स्मज आउट करना पड़ेगा, नहीं तो हार्श लाइन दिखेगा तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। मैं थोड़ा सा आउटर कॉर्नर की तरफ ऐसे पुश कर रही हूँ ताकि एक स्मोकी विंक वाला लुक आए। जब आपको लगे कि ये बहुत ही अच्छे से स्मूथली ब्लेंड हो गया है, उसके बाद आप कोई भी ऐसे डार्क कलर का eye shadow, brown eye shadow लो। पहले ही आप ऐसे ब्लैक की तरफ मत जाओ, नहीं तो अगर आप बिगनर हो तो बिल्डिंग में आपको प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन अगर आपको आता है तो आप कर सकते हो, बट मैं कहूँगी कि धीरे धीरे करना ही बेटर है।
ये काफ़ी हद तक ब्लैक ही है बट थोड़ा सा ब्राउन टोन में है। तो मैं इसे क्रीज के एक अलग सा मैं ब्रश लिए हूँ। मैं पहले ये ब्रश से कर रही थी, अब मैं पे क्रीज के यहाँ पे बहुत ही अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। देखो एक बहुत ही सुंदर सा स्मोकी लुक आ रहा है। तो अब मैं क्या करूँगी, एक फ्लैट शेडर ब्रश लेके जो मैं पहले लिया था ये वाला, वहाँ पे मैं ये वाला जो ब्लैक कलर है इसमें थोड़ा सा सीन है, आपके पास जो है वही लगा लेना। मैं यहाँ पे जहाँ पे काजल लगाया था देख रहे हो थोड़ा सा सीन है इसलिए थोड़ा सा साइन कर रहा है, मैं उसके ऊपर लगा लूँगी। मैं सेम ब्रश लेके जो ऐसे ब्राउन लिया था डार्क ब्राउन, उसको लेके मैं थोड़ा सा यहाँ पे क्रीज के वहाँ पे लगा लूँगी। मुझे थोड़ा सा और इंटेंसिफाई करना था। अब मैं एक स्मॉल ब्लेंडिंग ब्रश है, मुझे पता है यहाँ पे बहुत सारा ब्रश लग रहा है, लेकिन जब ये निकल के आएगा ना तो बहुत अच्छा लगेगा। मैं बहुत ही अच्छे से सब कुछ ब्लेंड आउट कर ले रही हूँ। देखो हो गया मेरा ब्लैक स्मोकी आई लुक। काफ़ी सुंदर लग रहा है ना। जब पूरा फुल फेस मेकअप हो जाएगा और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। अब मैं दूसरे आंख में फटाफट से कर लेती हूँ। तो देखा, इस लुक को करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा। एक पैलेट जिसमें ब्राउन तो होगा ही, आपका आई शेडो पैलेट लो और आपका काजल से ही ब्लैक स्मोकी आई लुक आप लोग कर सकते हो।
तो हो गया मेरा दोनों आँख में ब्लैक आई लुक। अब मैं मेरा फुल फेस मेकअप कंप्लीट कर दूँगी, जिसके लिए मैं यूज़ करूँगी लॉरियल का मेरा सबसे फेवरेट फाउंडेशन। तो मैं सबसे पहले इसे ऐसे ऐसे फुल फेस में डॉट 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 करके फैला लूँगी। अब डायरेक्ट कभी भी स्पंज या ब्रश की मदद से मत लगाओ, पहले ऐसे ऐसे फेस पे लगा लो ताकि आपको प्रोडक्ट भी कम लगेगा एंड आपके फुल फेस भी बहुत ही अच्छे से कवर हो जाएगा। नहीं तो वो जो स्पंज होगा या ब्रश होगा वो काफ़ी ज़्यादा शो कर लेगी, आपकी प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा लगेगी। तो बहुत ही फुल कवरेज फाउंडेशन है। तो मेरा आंखों के नीचे थोड़ा सा डिप है, दिख रहा हो मेरा यहाँ पे काफ़ी थोड़ा सा ज़्यादा पिगमेंट का प्रॉब्लम है और एक्ने का मार्क्स था, लेकिन वो काफ़ी अच्छी तरीके से इस फाउंडेशन ने छुपा दिया है, हाइड कर लिया है बिना कोई करेक्शन के मदद के बिना ही। मैंने कोई करेक्शन या करेक्टर नहीं लगाया था यहाँ पे। हमेशा मेकअप जब भी करें अपने नेक और जहाँ जहाँ दिख रहा है ओपन एरिया जो है ऐसे ईयर वगैरह में भी लगा लेना, नहीं तो थोड़ा सा अजीब दिखेगा। अब मैं मेरे कंसीलर करूँगी आंखों के नीचे। थोड़ा सा मुझे लग रहा है ऐसे डल लग रहा है, मैं थोड़ा सा ही लगाऊंगी, ज़्यादा नहीं लगाऊंगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लाइटर है। मैं थोड़ा सा यहाँ पे कट भी कर लिया ताकि और भी अच्छी तरीके से यहाँ पे वो पिंक वाला लुक आए। काफ़ी अच्छी तरीके से मेरे अंडर आई को लाइट अप कर दिया, देख रहे हो आप लोग। मैं आज यहाँ पे कोई भी सेलोटेप यूज़ नहीं किया था, मैं बस कंसीलर की मदद से ही, इसीलिए मैं थोड़ा सा कट आउट कर रही हूँ।
मुझे लग रहा है यहाँ पे मेरे माउथ के एरिया पे थोड़ा सा मैं लगाऊंगी, क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे भी मेरा थोड़ा सा पिगमेंट का प्रॉब्लम है, इसलिए मैं माउथ के एरिया पे थोड़ा सा लगा रही हूँ कंसीलर। अब का जहाँ जहाँ आपको लगे आप अब वहाँ वहाँ कंसीलर यूज़ कर सकते हो। कंसीलर को ना कभी भी ऐसे ज़्यादा घिसो मत, आप जिस जगह लगाया है सिर्फ उसी जगह ऐसे ऐसे फैला लो, नहीं तो आपका बेस पूरा ख़राब हो जाएगा। ज़्यादा घिसोगे तो फाउंडेशन आपका उठ सकता है। देख रहे हो कितनी अच्छी तरीके से यहाँ पे लाइट अप कर दिया। अब मैं क्या करूँगी, एक स्पंज लूँगी, उसके मैं यहाँ पे थोड़ा सा डेप डेप कर लूँगी ताकि जो भी ज़्यादा वाइट लगे या एक्सेस प्रोडक्ट है ये स्पंज उसे सोख ले। अब मैं मेरे फेस को सेट कर लूँगी सेट कर लूँगी पाउडर की मदद से। अगर आप सेट नहीं करोगे तो आपका जो बेस है वो क्रीज हो सकता है। मैं ज़्यादा नहीं ली, थोड़ी सी ही लिया है। अब मैं मेरे फेस को ब्रॉन्जर करूँगी, जो कि है मेकअप रेवोल्यूशन का ब्रॉन्जर। तो ऐसे ऊपर की तरफ करना है आपको, उसके बाद जॉ लाइन पे। काफ़ी अच्छा कलर है, ब्रॉन्जर है। सबको थोड़ा थोड़ा ही लेना, नहीं तो पिगमेंट बहुत ज़्यादा है, दिख रहे देख रहे हो आप लोग। थोड़ा सा फोरहेड पे भी करूँगी।
अब मैं मेरे कन, इसी कंसीलर का जो ब्रश है उस ब्रश को लेके मैं तो उसकी एजेस की एजेस की तरह मदद से मैं मेरे नोज़ को कंटूर कर लूँगी। सॉरी गाइस अगर बैकग्राउंड में थोड़ा सा रोने की या ऐसे कुछ आवाज़ आए, क्योंकि आदि है मेरे सिस्टर की जो लड़के हैं वो मेरा नेफ्यू वो रो रहा है। तो मेरा कंटूरिंग भी हो गई है। अब मैं ब्लश यूज़ करूँगी जो कि है सिग्नेचर पैलेट ब्लू हेवन। तो मैं ये वाला सेट यूज़ करूँगी। इसे भी अपवर्ड डायरेक्शन में ही करना है, थोड़ा सा ब्रोंजर के साथ मिला के, ताकि आपका नेचुरल सा ग्लो आए, नेचुरल सा लुक आए, आपको लगे कि आपका फेस ही ऐसा है। तो यहाँ पे मैं हमेशा यहाँ पे लगाना ज़्यादा पसंद करती हूँ, एप्पल ऑफ the चीक पे नहीं, क्योंकि मेरा फेस जो है काफ़ी फूलर है। तो अगर आप यहाँ पे लगाओगे ना, तो जिन लोगों का मेरी तरह बहुत ही फूलर चीक है वो हमेशा कोशिश करो कि यहाँ पे लगाओ, तक नहीं यहाँ पे नहीं, क्योंकि उससे और भी ज़्यादा फुलर लुक आता है। जिन लोगों का थिन है, स्लिम है ऐसे, वो यहाँ पे लगा सकते हो, जिनकी वजह से उसके फेस जो है थोड़ा सा फुलर लुक आएगा। देख रहे हो, हो गया है। अब मैं मेरे फेस को बंद हाईलाइट करूँगी। हाईलाइट ब्रश, ये छोटा सा एक फ्लफी आई शैडो ब्रश है, बहुत ही अच्छे से लग जाता है। तो मैं यहाँ पे लगाऊंगी, बीच ऑफ the nose, cheek पे, सिर्फ फिंगर के मदद से अगर आप थोड़ा सा ब्लेंड कर लोगे ना तो एक नेचुरल सा लुक आएगा, ऐसा लगेगा आपकी स्किन ही ग्लो कर रहा है, ऐसा कोई प्रोडक्ट आपने नहीं लगाया। देख रहे हो इतनी नेचुरल लुक आ रहा है। थोड़ा सा यहाँ पे भी लगा लूँगी मैं एंड थोड़ा सा फोरहेड पे। अब लिपस्टिक लगाना बाकी है। लिपस्टिक मिल गया मुझे, न्यूड लिपस्टिक है जो कि ये वेट एंड वाइट का। इसका सेट नंबर जो है, कहाँ है, मुझे सेट नंबर मिल नहीं रहा है। हाँ, गिव मी मोका, बहुत ही प्यारा सा न्यूड कलर है। हो गया है मेरा। तो मैं यहाँ पे आ, मेरा लुक थोड़ा सा कंप्लीट करना बाकी है, तो मैं यहाँ पे न्यूड कलर का काजल यूज़ करूँगी जो कि वेट एंड वाइल्ड, ताकि आपका जो काजल मतलब आँख है थोड़ा सा बिगड़ दिखे। अब मैं क्या करूँगी, एक पेंसिल ब्रश या ऐसे एंगल ब्रश लेके मैं वही जो ब्राउन सेट था उसे लेके लोअर लैश लाइन पे थोड़ा सा स्मज आउट कर लूँगी कि और ज़्यादा आपकी आँख बाहर दिखे।
हो गया है। अब मैं एक ऐसे पॉइंटेड ब्रश लेके मेरे इनर कॉर्नर को थोड़ा सा हाईलाइट कर लूँगी। मैं ब्राई बोन को हाईलाइट करना भूल गई थी, उसे भी कर लूँगी मैं हाईलाइट। हो गया। मैं मस्करा लगाऊंगी, मुझे मिल नहीं रही है, पता नहीं कहाँ रख दिया मैंने। हाँ, फाइनली मिल गया, जो कि लैक्मे का। क्या हो गया, मेरा नाक पे थोड़ा सा मस्करा लग गया।
तो ये था मेरा आज का ब्लैक स्मोकी आई लुक। मेरा पूरा fail full face makeup complete हो गया है। तो कैसा लग रहा है आपको? हो आप लोगों को ये लुक अच्छा लगेगा, और अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड शेयर कर देना प्लीज़। तो आज के लिए इतना ही। Stay happy, stay safe.